भारत एक मंदिरों का देश है, जहां करोड़ों मंदिर हैं, जहां लोग भगवान की पूजा करते हैं। लेकिन भारत में कुछ ऐसे मंदिर हैं जहां पुरुषों का जाना बैन है। कई मंदिरों में तो साल के कुछ दिन सिर्फ महिलाओं को ही पूजा अर्चना करने की अनुमति है। चलिए आपको बताते हैं वे मंदिर कहाँ हैं जहां सिर्फ महिलाओं को ही पूजा अर्चना करने की अनुमति दी गई है। राज राजेश्वरी माता मंदिर। बिहार के मुजफ्फरपुर का माता मंदिर आमतौर पर सभी श्रद्धालुओं के लिए खुला होता है, लेकिन ऐसी मान्यता है कि मंदिर में विराजमान षोडशी देवी कुंवारी कन्या है। वह महीने में चार दिन रजस्वला में होती है। इस दौरान कोई भी पुरुष मंदिर में प्रवेश नहीं कर सकता। इस नियम का इतनी सख्ती से पालन किया जाता है कि मंदिर के पुजारी को भी इस दौरान गर्भगृह में रहने की अनुमति नहीं होती। इस मंदिर की गिनती बिहार के प्रमुख शक्तिपीठों में होती है। कामाख्या मंदिर। कामाख्या मंदिर नीलांचल पर्वत पर बना हुआ है। आपको बता दें कि माता के सभी शक्तिपीठों में कामाख्या शक्तिपीठ का स्थान सबसे ऊपर है और यह मंदिर असम के गुवाहाटी में स्थित है। दरअसल माता के माहवारी के दिनों में यहाँ उत्सव मनाया जाता है, जिसके चलते इन दिनों पुरुषों की एंट्री बिल्कुल बैन होती है और इस दौरान यहाँ की पुजारी भी एक महिला हो जाती है। यहाँ पंडित पुजारी को पूजा करने की इस दौरान अनुमति बिल्कुल नहीं रहती। ब्रह्मदेव का मंदिर। भगवान ब्रह्मदेव का मंदिर पूरे भारत में सिर्फ एक ही है, जो राजस्थान के पुष्कर में मौजूद है। इस मंदिर का निर्माण चौदहवीं शताब्दी में हुआ था। यहाँ शादीशुदा पुरुष का आना बैन है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि देवी सरस्वती के श्राप की वजह से यहाँ कोई भी शादीशुदा पुरुष नहीं आता। इसलिए पुरुष सिर्फ आंगन से ही हाथ जोड़ लेते हैं और शादीशुदा महिलाएं अंदर जाकर पूजा करती हैं। अटट्टू काल देवी मंदिर। केरल के अटट्टू भगवती मंदिर में महिलाओं का वर्चस्व है। यहाँ हर साल पोंगल का खास त्योहार मनाया जाता है, जिसमें लाखों महिलाएं श्रद्धालु हिस्सा लेती हैं। ये कार्यक्रम 10 दिनों तक चलता है। इसे नारी पूजा भी कहते हैं। इस दौरान यहाँ पुरुषों का प्रवेश वर्जित होता है। इस मंदिर का नाम Guinness book of world record में भी दर्ज है। यहाँ के पुरुष पंडित दिसंबर में महिलाओं के लिए 10 दिन का उपवास रखते हैं और पहले शुक्रवार को महिला श्रद्धालुओं के पैर धोते हैं। इस दिन को धनु कहा जाता है। भगवती देवी मंदिर। ये मंदिर कन्याकुमारी में स्थित है। इस मंदिर में माँ भगवती की पूजा की जाती है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान शिव को अपने पति के रूप में प्राप्त करने के लिए माँ भगवती यहाँ एक बार तपस्या करने के लिए आई थी। भगवती माता को संन्यास देवी भी कहा जाता है। संन्यासी पुरुष इस गेट तक ही माँ के दर्शन कर सकते हैं। इसके साथ ही शादीशुदा पुरुष को भी इस मंदिर में जाने की अनुमति नहीं है। ये कुछ ऐसे मंदिर हैं जहां पुरुषों को जाने की अनुमति नहीं दी जाती, लेकिन पुरुष दूर से माता का आशीर्वाद ले सकते हैं। Video desk Jeevanjali dot com.
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।